नमस्कार दोस्तों, welcome to action study point, मैं हूं सौरभ शुक्ला। दोस्तों देखिए, अब आपके एग्जाम में बहुत अधिक समय नहीं बचा हुआ है, इसलिए दोस्तों आप लगातार अपनी तैयारी जारी रखिएगा। और दोस्तों आप तेरह दिसंबर का ही डेट मानकर दोस्तों आप तैयारी करें, निश्चित तौर पर जो है आपका तेरह दिसंबर को एग्जाम होगा और एडमिट कार्ड के बारे में जल्दी सूचना आ जाएगी। और एडमिट कार्ड देखिए, अभी हमने एक अखबार में देखा था कि सात दिसंबर से जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। तो इसके बारे में भी जब तक कोई ऑफिशियल सूचना आ जाती है तो देखिए उम्मीद रहेगी जल्दी ही जो है ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया जाएगा आयोग द्वारा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमारा चालीस प्रश्न होगा और हमने आपसे फिर कहा था कि कम से कम आपको पैंतीस से अधिक प्रश्न सही करने हैं ताकि जो है आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएँ। तो वीडियो को जरूर अंत तक देखिएगा, इसकी PDF आपको जो हमारे टेलीग्राम से मिल जाएगी। दोस्तों इसके अलावा एक आपके लिए अच्छी खबर यह है कि Unacademy पर दोस्तों जो है आपके लिए BPSC के लिए full length test जो है उनतीस और तीस नवंबर को जो है चलाया जाएगा। तो Unacademy पर जो है उनतीस यानी कि आज और कल जो है आपके लिए full length test यानी कि फ्री में बिल्कुल दिया जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर जो है आप उस लिंक से जो है वीडियो देख सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प जो है आपका करेगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए पहला प्रश्न क्या है, वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो जो वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस में आई थी यह महात्मा गांधी द्वारा लाया गया था और इसका उद्देश्य था कि सात से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान करने से संबंधित था। तो ऑप्शन नंबर ए अगर आपने यहाँ पर चुना है तो आपका जवाब जो है सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न देखिएगा, किस वायसराय के शासनकाल में रविंद्रनाथ टैगोर को उन्नीस सौ तेरह में साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया? अब देखिए उन्नीस सौ तेरह में रविंद्रनाथ टैगोर को जो है साहित्य का नोबेल दिया गया। तो एक बात और याद रखें कि उन्नीस सौ ग्यारह में दूसरा दिल्ली दरबार हुआ था जिसमें जॉर्ज पंचम भारत में आए थे। तो इन दोनों के समय में जो थे लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय जो थे भारत के वायसराय थे। तो दोनों घटना याद रखिए, जब दूसरा दिल्ली दरबार हुआ था जिसमें जॉर्ज पंचम आए थे भारत, और उन्नीस सौ तेरह में जो है रविन्द्रनाथ टैगोर, गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर को साहित्य का नोबेल मिला था। इस समय लॉर्ड हार्डिंग सेकेंड जो थे भारत के वायसराय थे। तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, निम्न में से कौन पश्चिमी घाट का प्रमुख दर्रा है? तो देखिए पाल घाट, भोर घाट और थाल घाट, ये तीनों ही जो है पश्चिमी घाट के प्रमुख दर्रे हैं। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पश्चिमी घाट के तीनों दर्रे हैं, डी ऑप्शन सही है। चौथा प्रश्न देखिएगा, चौथा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती है? तो देखिए साबरमती नदी हो गई, लूनी हो गई, भानमती हो गई नदी। इसके अलावा देखिए आप ऑप्शन देखिए, नर्मदा जो है आपको निश्चित रूप से पता है कि नर्मदा गुजरात से होकर जाती है और यह अरब सागर में गिरती है। तापी भी जो है कहाँ पर गिरती है? तापी नदी भी जो है अरब सागर में ही गिरती है। और जो माही नदी है, माही हो गया, लूनी हो गया, घग्गर हो गया, ये सभी अरब सागर में गिरते हैं। लेकिन कृष्णा नदी जो है यह अरब सागर में नहीं बल्कि बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कहाँ पर गिरती है? जैसे कि महानदी, गोदावरी, कृष्णा होगी, ये सभी जो है बंगाल खाड़ी में गिरती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी अगर आपने चुना है चौथे प्रश्न का तो आपका जवाब सही हो जाएगा।
पांचवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? तो देखिए नाथपा झाकरी परियोजना जो है सतलज नदी पर बिल्कुल सही है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसे प्रश्न आपकी परीक्षा में जरूर आएंगे। दुलहस्ती परियोजना कहाँ पर है? चिनाब पर है, ये भी बिल्कुल सही है। और हीराकुंड परियोजना जो है महानदी पर, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन हिडकल परियोजना किस नदी पर है, ये आप याद रखिए, हिडकल परियोजना जो है रावी नदी पर नहीं है। तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी जो है मिलान गलत है। तो ये किस नदी पर है? देखिए जो हिडकल परियोजना है यह घाट प्रभा नदी कर्नाटक में है। कहाँ पर है? घाट प्रभा नदी कर्नाटक। सी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए, छठा प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत में पहली बार लोक सेवा आयोग का गठन किया गया? देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए अगर हम दी पहली बार गठन की बात करें, देखिए जो व्यवहारिक अभिव्यक्ति सबसे पहले मिला था वह 1919 में मिला था। भारतीय लोक सेवा आयोग के गठन की व्यवहारिक अभिव्यक्ति 1919 में मिली थी, तो हमारा ऑप्शन के हिसाब से बी सही हो जाएगा। लेकिन वैधानिक गठन की अगर हम बात करें तो देखिए भारत में जो लोक सेवा आयोग का गठन है वो पहली बार जो है 1926 में किया गया था। तो इस प्रश्न में अगर आपको कोई भी संशय है तो कमेंट करिएगा। लेकिन आपका जो है देखिए पहले बार जो व्यवहारिक अभिव्यक्ति हुई थी लोक सेवा आयोग बनाने की, वो हुई थी भारतीय अधिनियम, भारतीय परिषद अधिनियम 1919 में, और इसका गठन जो है 1926 में जो है संवैधानिक रूप से हुआ था। तो ये दोनों बात आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है सातवां, भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो सातवें प्रश्न का हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, जो अनुच्छेद इक्यासी वन है, नवासी वन है, इसमें वर्णित है कि जो राज्यसभा के, भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, राज्यसभा के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए पहला दिया हुआ है कि मंत्रिपरिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, बिल्कुल गलत है। मंत्रिपरिषद जो है लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। दूसरा है विश्वास मत राज्यसभा में लाया जा सकता है, बिल्कुल गलत है, ये भी लोकसभा में लाया जाता है। तीसरा दिया है राज्य सूची के किसी विषय पर संसद कानून बना सकती है, अगर राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से पारित करे कि राज्य सूची के से संबंधित विषय राष्ट्रीय महत्व का है। देखिए सी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है राज्यसभा के संबंध में। और चौथा ऑप्शन दिया है धन विधेयक राज्यसभा में लाया जा सकता है, तो धन विधेयक जो है लोकसभा में ही लाया जाता है। तो यहाँ पर हमारा जो सी वाला ऑप्शन है राज्यसभा के बारे में सही है, बाकी तीनों जो है गलत हैं। नौवां प्रश्न हमारा देखिए क्या है, लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का कितना वोट यानी कितना मत प्राप्त होता है। तो नौवां प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक बटे छः से कम। यदि किसी भी लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में उम्मीदवार को एक बटे छः से कम वोट जो मिलता है तो वो जो है अपना जमानत राशि जो है खो देगा। तो ये याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर बी जो है करेक्ट हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, एंजाइम निम्न प्रकृति पदार्थों यानी कि एंजाइम जो है किससे बने होते हैं? तो एंजाइम जो है प्रोटीन से बने होते हैं। सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिएगा, ग्यारहवां प्रश्न है, ग्यारहवां प्रश्न की भारतीय संसदीय प्रणाली में कार्यकारी जो है किसके अधीनस्थ है? कार्यकारी जो है कार्यपालिका आप कह सकते हैं, कार्यपालिका किसके अधीन है? तो देखिए संसदीय शासन प्रणाली में जो है विधायिका सर्वोच्च होती है। आप कह सकते हैं कि कानून बनने का अधिकार किसके पास होता है? विधायिका के पास होता है। उसको लागू करवाना किसको होता है? कार्यपालिका को होता है। तो जो कार्यकारी होती है यह विधायिका के अधीनस्थ होती है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? विधायिका के अधीनस्थ होती है। ग्यारहवें ऑप्शन का प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है बारहवां, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में इनमें से किसके बारे में दिया गया है? तो जो हमारे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची है, आपको जरूर पता होगा कि भारतीय जो बाईस भाषाओं का उल्लेख है वह आधिकारिक भाषाओं का उल्लेख कहाँ पर है? आठवीं अनुसूची में है। तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नगर पालिका की बात करें तो यह बारहवीं अनुसूची में और पंचायत का जो पंचायती राज का जो वर्णन है वह ग्यारहवीं अनुसूची में है। तो आप बारहवीं अनुसूचियाँ जरूर याद कर लीजिएगा, यहाँ से प्रश्न जरूर बनते हैं। तेरहवां प्रश्न है, कल्याणकारी राज्य की अवधारणा भारतीय संविधान में कहाँ पाया जाता है? तो देखिए जो कल्याणकारी राज्य की अवधारणा है यह राज्य के नीति निर्देशक तत्व में पाया जाता है, जो कि किस देश से लिया गया है? आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के अंदर जो है रखे गए हैं, ये आप याद रखिएगा। वहीं पर मौलिक अधिकार की बात करें तो यह भाग तीन में, भाग तीन में हमारा हो जाएगा, कहाँ से कहाँ तक रखा गया है? बारह से लेकर पैंतीस तक में। मौलिक कर्तव्य किसमें रखे गए हैं? भाग चार ए में और अनुच्छेद इक्यावन ए में जो है रखे गए हैं। तो ये कुछ जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये भी आपको याद होना जरूरी है। चौदहवां प्रश्न है कि इरावती नदी किसमें जा मिलती है? तो इरावती नदी किस नदी में जाकर मिल जाती है, कहाँ पर जाकर मिल जाती है? ये सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए बंगाल खाड़ी। जो इरावती नदी है यह बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। अगला प्रश्न है पंद्रहवां, लखनऊ समझौता में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? देखिए उन्नीस सौ सोलह में जो लखनऊ समझौता हुआ था इसमें गरम दल और नरम दल फिर से एक हो गए थे, यानी कांग्रेस का एकीकरण हो गया था और इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी बाल गंगाधर तिलक ने। किसने निभाई थी? बाल गंगाधर तिलक ने। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो अंबिका चरण मजूमदार यानी कि एसी मजूमदार ने जो है लखनऊ समझौते की जो है अध्यक्षता की थी और इसमें मुस्लिम लीग ने भी भाग लिया था। और ये बात याद रखिएगा, यहीं पर पहली बार महात्मा गांधी जो है जम्मू जवाहरलाल नेहरू से भी मिले थे। अगला प्रश्न है कि एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, यदि इसके पास कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए? यानी कि कोई भी दल लोकसभा में विपक्ष का विपक्षी दल होने के लिए कितने न्यूनतम मत यानी कि सदस्य उसके होने चाहिए लोकसभा में? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विपक्षी दल का दर्जा प्राप्त करने के लिए कम से कम पचपन जो है लोकसभा में पचपन जो है सीटों का होना, सांसदों का होना आवश्यक है। तो ऑप्शन नंबर ए ही हमारे यहाँ पर सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है सत्रहवां, आम का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? यानी कि आम का जो पीला रंग है किसकी उपस्थिति के कारण होता है? सही उत्तर हो जाएगा सी, कैरोटीन के उपस्थिति के कारण जो है आम का रंग जो है पीला होता है। तो सत्रह नंबर का अगर आपने सी चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न देखिएगा, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ अवस्थित है? तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान जो है यह पोर्ट ब्लेयर है में है, अंडमान निकोबार के राजधानी पोर्ट ब्लेयर में महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान जो है स्थित है। तो सी ऑप्शन जो हमारा यहाँ इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीसवां प्रश्न देखिएगा, उन्नीसवां प्रश्न हमारा है कि किस अनुच्छेद के तहत संसद विधि द्वारा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए वेतन, भत्ते व पेंशन संबंधी नियम निर्धारित करती है? तो उन्नीस नंबर का हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 221 के तहत जो है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए जो है वेतन, भत्ते एवं पेंशन संबंधी नियम जो है निर्धारित करती है। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। बीसवां प्रश्न है, देखिए बीसवां प्रश्न हमारा है कि हड़प्पा संस्कृति की विशेषताओं के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा सत्य है? तो हड़प्पा के बारे में कौन सा कथन सत्य है ये आपको पहचानना है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है कि यह नगरीय संस्कृति थी, बिल्कुल सही है। यह लिपि, इसकी लिपि चित्रात्मक थी, ये भी बिल्कुल सही है। इन लोगों ने मापन प्रणाली का विकास किया था, ये भी बिल्कुल सही है। यानी कि यहाँ पर दिए गए तीनों जो वाक्य हैं वो सही है। तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सभी सही हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है इक्कीसवां, दरिया दौलत महल किस राज्य में स्थित है? दरिया दौलत महल किस राज्य में स्थित है? देखिए पहला ऑप्शन दिया है दिल्ली, आगे का ऑप्शन देख लीजिए पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु या फिर कर्नाटक। तो दरिया महल की बात करें तो दरिया महल जो है कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी अगर आपने चुना है तो आपका जवाब सही है। देखिए आप सभी प्रश्नों को ईमानदारी से करिएगा और अंतिम अपना स्कोर जरूर बताइएगा, क्योंकि अब आपके एग्जाम में बहुत अधिक समय नहीं बचा हुआ है और जहां पर आपकी गलती हो रही है आप उसको जो है अभी भी सुधार कर सकते हैं। अगला प्रश्न है बाईसवां, टीपू सुल्तान के विरुद्ध अंतिम युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व निम्न में से किसने किया था? तो टीपू सेना के विरुद्ध जो अंतिम अंग्रेजों का युद्ध था वो उसका नेतृत्व किया था option number A general sir David Baird ने। किसने? सर डेविड बेयर्ड ने। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तेईसवां प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में सर्वप्रथम स्वशासन या फिर स्वराज की मांग को ब्रिटिश सरकार के सामने रखा गया? तो स्वशासन या फिर स्वराज की मांग को सबसे पहले ब्रिटिश शासन के सामने कब रखा गया? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कलकत्ता अधिवेशन जो 1906 में हुआ था और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। इसी अधिवेशन में जो सबसे पहली बार जो है स्वराज और या फिर स्वराज या फिर स्वशासन का जो है मांग ब्रिटिश शासन के समक्ष रखा गया, ये करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा बी ऑप्शन की बात करें सूरत अधिवेशन उन्नीस सौ सात, तो इसी में जो है कांग्रेस का विभाजन हुआ था गरम दल और नरम दल में। लखनऊ अधिवेशन 1916 में हुआ था, इसमें जो है कांग्रेस का एकीकरण हुआ और मुस्लिम लीग ने भी भाग लिया। और जो ऑप्शन नंबर डी है लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस, इसमें जो है पहली बार पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पास किया गया था। याद रखिएगा उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर अधिवेशन था इसमें जो है पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पास किया गया था और जवाहरलाल नेहरू ने जो है इसकी अध्यक्षता की थी। तो चारों ऑप्शन यहाँ पर इंपॉर्टेंट हैं।
अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, अभिनव भारत नाम से क्रांतिकारियों के एक गुप्त संगठन का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो अभिनव भारत जो संगठन था इसका निर्माण किया गया था विनायक दामोदर सावरकर के द्वारा। किसके द्वारा? Vinayak Damodar Savarkar. Option number B यहाँ पर हमारा सही उत्तर हो जाएगा। पच्चीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस जो है वह 16 मार्च को मनाया जाता है। कब? 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया जाता है, यानी कि नेशनल वैक्सीनेशन डे। छब्बीसवां प्रश्न है दोस्तों, छब्बीसवें प्रश्न में कुछ त्रुटि, इसको हम हटा देते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, सत्ताईसवां प्रश्न। सत्ताईसवां प्रश्न दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सी मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता है? तो पहला ऑप्शन दिया है कि नकदी और खाद्य दोनों फसल एक साथ खेती होती है, ये गलत है। दो या दो से अधिक फसल खेती एक ही खेत में उगाना, ये भी गलत है। पशुपालन और फसल उत्पादन को एक साथ करना, देखिए जो मिश्रित खेती होती है उसमें पशुपालन और फसल उत्पादन एक साथ करना होता है, तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन जो है हमारा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिएगा अट्ठाईसवां प्रश्न, मुगल काल में पेटीकोट शासन का कार्यकाल कब तक माना जाता है? तो देखिए मुगल काल में जो है पेटीकोट शासन जो का काल माना जाता है 1560 से लेकर चौंसठ तक। देखिए इस समय जो अकबर का शासन काल था 1560 से लेकर चौंसठ तक, जो कि वह अपने बालिग अवस्था में नहीं था, इसलिए जो है पेटीकोट शासन जो है माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है, बहुपति विवाह प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है? बहुपति विवाह प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है? उनतीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी, टोडा जनजाति। देखिए जो टोडा जनजाति है यहाँ पर बहुपति विवाह प्रथा जो है प्रचलित है। और बात करें टोडा जनजाति कहाँ पर निवास करती है, तो जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, नीलगिरी की पहाड़ियाँ तमिलनाडु आप मान सकते हैं, तमिलनाडु के नीलगिरी पहाड़ियों में जो है टोडा जनजाति निवास करती है। तीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विदेशी यात्री मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत में आया था? तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में जो है इब्न बतूता भारत आया था। कौन आया था? इब्न बतूता। अलबरूनी कब आया था? अलबरूनी जो है मोहम्मद गजनवी के साथ में भारत आया था, ये भी बात आप याद रखिएगा। अगला देखिएगा इकतीस नंबर प्रश्न, जनजातियों के लिए सर्वप्रथम आदिवासी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो जनजातियों के लिए सबसे पहले जो आदिवासी शब्द का प्रयोग था वह किया था ठक्कर बापा ने। किसने? ठक्कर बापा ने। बी ऑप्शन हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है बत्तीसवां, महान हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान संरक्षण क्षेत्र निम्न में से किस राज्य में स्थित है? ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो है ये रिजर्व है, यह किस राज्य में? तो ये हमारा हो जाएगा Himachal Pradesh. Option number D, Himachal Pradesh में जो है महान हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान संरक्षण केंद्र है। डी ऑप्शन हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिएगा तैंतीस नंबर प्रश्न, 1817 में कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर देखिए आपको याद रखना होगा। 1817 में कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना हुई थी, उसमें तीन लोगों का सहयोग था। आप याद रखिएगा तीन लोगों का सहयोग था। पहला ऑप्शन हो जाएगा डेविड हेयर, पहला नाम क्या हो गया? डेविड हेयर का सहयोग था, राजा राम मोहन राय का सहयोग था और सर हाइड ईस्ट। देखिए तीन लोगों के सहयोग से जो है, सर हाइड ईस्ट के सहयोग से जो है कलकत्ता कोलकाता में जो है हिंदी हिंदू कॉलेज की स्थापना हुई थी। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो याद रखिएगा हम ऑप्शन में किसी से किसी को सही नहीं मानेंगे, क्योंकि देखिए राजा राम मोहन राय का भी सहयोग था और डेविड हेयर का भी सहयोग था, इसके अलावा सर हाइड ईस्ट का भी सहयोग था। तो इस प्रश्न प्रश्न में आप तीनों बस ऑप्शन नाम याद रख लीजिए कि किसके सहयोग से हुआ है, आप ऑप्शन पे मत जाइए। तो सर डेविड हेयर, राजा राम मोहन राय और सर हाइड ईस्ट, इन तीनों के सहयोग से 1817 में जो है हिंदू कॉलेज की स्थापना हुई थी। चौंतीसवां प्रश्न है, भारत में तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस राज्य में होती है? तो भारत में तालाबों द्वारा जो सर्वाधिक सिंचाई होती है वह तमिलनाडु में होती है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? तमिलनाडु में सर्वाधिक सिंचाई तालाबों द्वारा होती है। अगला प्रश्न है पैंतीस नंबर प्रश्न, किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने संधि की थी? तो पैंतीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, जयसिंह के साथ जो है मुगल सेनापति जयसिंह के साथ शिवाजी ने संधि की थी। और यह संधि कौन सी थी? तो सोलह सौ पैंसठ में जो पुरंदर की संधि हुई थी, ये जो है शिवाजी और जयसिंह के बीच में हुई थी। कौन सी संधि? पुरंदर की संधि। अगला प्रश्न है, देखिए अगला प्रश्न है कि छत्तीसवां, विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत हम्पी के बाजारों में मोरो शब्द किसके लिए प्रयोग होता था? यानी कि जो मोरो शब्द है वह विजयनगर साम्राज्य में किसके लिए प्रयोग होता था? सही उत्तर हो जाएगा सी, मुस्लिम व्यापारियों के लिए जो है मोरो शब्द का प्रयोग होता था। अगला प्रश्न है सैंतीसवां, निम्न में से कौन रसायनों का सम्राट कहलाता है? तो ऑप्शन देखिए, रसायनों का सम्राट कौन कहलाता है? देखिए पहला ऑप्शन दिया नाइट्रिक अम्ल, हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, फिर एसिटिक अम्ल। सही उत्तर हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल को जो है रसायनों का सम्राट कहा जाता है। सी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अड़तीसवां प्रश्न देखिएगा, अड़तीसवां प्रश्न है कि भारत में खरोष्ठी लिपि को स्थापित किया था किसने? अगला प्रश्न है भारत में खरोष्ठी लिपि को स्थापित किया था किसने? तो देखिए खरोष्ठी लिपि को स्थापित किया था ईरानियों ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा सही उत्तर हो जाएगा। उनतालीसवां प्रश्न है, नर बलि प्रथा को समाप्त करने के लिए कानून किसके शासनकाल में बनाया गया? तो नर बलि प्रथा को समाप्त करने के लिए कानून किसके शासनकाल में बनाया गया? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, लॉर्ड हार्डिंग के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? लॉर्ड हार्डिंग के शासनकाल में ही जो है नर बलि प्रथा को समाप्त करने का जो है कानून बनाया गया। बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, किस घटना को राष्ट्रीय स्वतंत्रता के मुस्लिम युद्ध के रूप में जाना जाता है? तो राष्ट्रीय स्वतंत्रता के मुस्लिम युद्ध के रूप में जाना जाता है वहाबी आंदोलन को। तो जो वहाबी आंदोलन है इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने चालीस प्रश्न डिस्कस किए, आपने कितने सही किए जरूर बताइएगा। देखिए आपको लगातार वीडियो दी जा रही है, इसलिए वीडियो को शेयर करिए और चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।